Hi friends, this is Mayur, you watching BEYOND BOLLYWOOD +. आज फिर बात होगी CHANDU CHAMPION की। अ, क्यों ये Kartik Aaryan की फिल्म बॉक्स ऑफिस पे कमाल नहीं कर पाई और इसकी असफलता ने एक बार फिर से एक सवाल खड़ा कर दिया है कि biopics इन Bollywood वो क्यों नहीं चलती। इस विषय पे डिटेल पे बात करेंगे, लेकिन उससे पहले जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा and don't forget to press the bell icon. Film Chandu Champion, directed by Kabir Khan, starring Kartik Aaryan. It is the official biopic of an unsung Indian sports legend called Murlikant Petkar, uh, जिन्होंने जो भारत के पहले इंडिविजुअल गोल्ड मेडलिस्ट बने एट द 1972 पैरालंपिक्स। इनकी कहानी बड़ी दिलचस्प है, इनके बारे में आप पढ़ेंगे कि कैसे ये शख्स पहले तो ब-, कुश्ती, अ, बचपन में जो इसका सपना था वो तो कुश्ती का था, और फिर घर से भाग के, अ, ये आर्मी इन्होंने ज्वाइन की। अब आर्मी में कुश्ती नहीं होती थी तो वहाँ इन्होंने बॉक्सिंग की, और फिर, अ, बॉक्सिंग में भी जब इतना कुछ काम, अ, कमाल नहीं कर पाए तो फिर तो खैर ये जंग पे गए, और जंग के दौरान उन्नीस सौ बासठ भारत चीन की जंग के दौरान इन्हें 9 गोलियाँ लगी, और जिसके कारण, अ, यू नो ये ही बिकेम बेड रिडन। और जहाँ इस व्यक्ति को लग रहा था कि बस अब उनकी ज़िंदगी में कुछ बचा नहीं, तो फिर बस फिर जो उनके आर्मी में जो उनके मेंटर थे टाइगर अली, उन्होंने इन्हें एक राह दिखाया कि आप भले ही अब आप चल नहीं पा, चल नहीं पा रहे हो, लेकिन आप तैर सकते हो अगर आप कोशिश करोगे। और फिर इन्होंने अनहोनी को अनहोनी करके दिखाया जब उन्नीस सौ बासठ के, उन्नीस सौ, माफ़ करना, जब उन्नीस सौ बहत्तर के पैरालंपिक्स में इन्होंने स्विमिंग में गोल्ड मेडल जीता, and that was the first individual gold medal by an Indian sportsman at the Paralympics. तो personally if you ask me, इस फिल्म का तो हम रिव्यू कर चुके हैं और हमें तो ये फिल्म अच्छी लगी। We gave it three and half stars and I think largely due to its brilliant cinematography, brilliant visual story telling. And जब इस फिल्म को हम देखने गए वी हैड जीरो एक्सपेक्टेशंस, क्योंकि आई थिंक इतना बस था नहीं फिल्म को लेके। हाँ, फिल्म का लॉन्च, ट्रेलर लॉन्च ग्वालियर में किया गया और चुनिंदा मीडिया वालों को यहाँ से लेके गए थे, और Gwalior obviously is the home town of Kartik Aaryan. और उसके बाद आई डोंट थिंक इस फिल्म की इतनी इंटरव्यूज भी शायद हुए होंगे। और तब तो शायद ऐसा लग रहा था कि बस दो चीज़ होगी, या तो मेकर्स इतने कॉन्फिडेंट है कि ज़्यादा मार्केटिंग की ज़रूरत नहीं है, या फिर उन्हें भी डर लग रहा था कि ज़्यादा पैसे खर्च ना करें क्योंकि शायद फिल्म कुछ खास नहीं बनी है। और जब इस प्रेस शो के लिए इस फिल्म का एक एम्बार्गो रखा गया फ्राइडे को दोपहर 12 बजे का, तो तब तो सब लोग यही सोच रहे थे कि भाई शायद फिल्म इतनी कुछ इतनी बुरी होगी कि खुद बनाने वालों ने दोपहर 12 बजे का एम्बार्गो रखा है। We saw this first day first show in a nearby cinema in Mumbai, और सच बताएँ we were very pleasantly surprised.
और अब इस फिल्म को आए हुए एक हफ्ता हो चुका है। अनफॉर्चुनेटली इस एक हफ्ते में फिल्म ने केवल आ, कुछ चौंतीस करोड़ रुपए नेट कमाए हैं भारतीय बॉक्स ऑफिस पे। इस फिल्म का बजट कुछ बताया जा रहा है 120 करोड़ का है और शायद आराम से ढाई तीन हज़ार स्क्रीन में ये रिलीज़ हुई थी। तो ऐसा नहीं है कि इसे कम स्क्रीन में रिलीज़ किया गया, लेकिन दुर्भाग्य से जब बजट इतना हो और फिल्म केवल अपने पहले हफ्ते में सिर्फ चौंतीस करोड़ कमाए तो फिर तो इसे फ्लॉप करार दिया जाएगा। Personally we are saddened because ये फिल्म इतनी बुरी फिल्म नहीं है जैसी इसकी बॉक्स ऑफिस बताती है। और Kartik Aaryan, जिन्हें हम अक्सर रोम कॉम में एसोसिएट करते हैं हल्के फुल्के रोल में, उन्होंने मेहनत की है। और हाँ, कुछ खामियां तो है, कोई भी फिल्म परफेक्ट नहीं होती है, बट अगर ये चीज़ कहना कि आई थिंक जैसे कुछ लोगों का मानना है और शायद कुछ हद तक सही भी है कि एक इंसान जिसे नौ गोली लगी लेकिन उसके बावजूद भी उसके शरीर पे कोई आपको निशान नहीं दिखते हैं, और जैसी इनकी ज़िंदगी थी, जो फिजिकल पेन मुरलीकांत पेटकर साहब अपनी ज़िंदगी में जो उन्होंने सहा था, you know वो चाहिए वो ऐसा स्ट्रगल आपको पर्दे पे और कार्तिक की परफॉर्मेंस में शायद देखने को नहीं मिला। अब मेरे हिसाब से ये तो आई थिंक बाल की खाल निकालने के बराबर है, बिकॉज यदि अगर आप उनके चेहरे पे उनके बदन पे कुछ बुलेट मार्क्स दिखा भी देते और अगर Kartik Aaryan परफॉर्मेंस अच्छी नहीं देते एज एन एक्टर, तो उन मार्क्स का क्या फ़ायदा होता। You know after another film which promised and didn't do that well, I don't know to be honest क्या रीज़न है, you know we are really clueless. अब Kabir Khan साहब, इन्होंने इससे पहले 83 बनाई थी, जो भारतीय क्रिकेट टीम जो उन्नीस सौ तिरासी में ओडीआई वर्ल्ड कप जीती थी अपना पहला, उसके ऊपर वो आधारित थी। और बीइंग अ क्रिकेट फैन वो फिल्म मुझे बहुत अच्छी लगी थी। 83 का ना चलना मेरे जैसे क्रिकेट फैंस को काफ़ी हैरान किया, लेकिन एक रियलिटी उस समय हमें पता चली थी कि जो भारतीय युवा है शायद उसे अब क्रिकेट या स्पोर्ट फिल्मों में इतनी दिलचस्पी नहीं रही। अब यहाँ याद दिलाना चाहूँगा कि जब 83 आई थी तो उसके साथ एक कंपीटिंग फिल्म थी पुष्पा, जो कि बहुत बड़ी ब्लॉकस्टर हुई थी, अल्लू अर्जुन की तेलुगु फिल्म, और उस वक्त तो खैर दर्शक ज़्यादातर पुष्पा ही देखने जा रहे थे। इस बार CHANDU Champion के साथ कोई कंपीटिंग फिल्म तो थी नहीं एज सच, बस हाँ एक हफ्ते पहले मैडॉक फिल्म की एक छोटी फिल्म आई थी हॉरर कॉमेडी मुंजिया, जिसने अपने दूसरे हफ्ते में 32 करोड़ कमाए हैं, और आपकी CHANDU Champion ने पहले हफ्ते में केवल 34 करोड़। मुंजिया तो खैर एक हिट करार कर दी गई है। Personally if you ask me, Munjya मुझे तो बिल्कुल अच्छी नहीं लगी, पर ऑडियंस हॉरर कॉमेडी शायद पसंद करती है, इसलिए वो फिल्म हिट हो गई है। And you know I have to say that यहाँ पे मुंजिया ने अपने अगले हफ्ते में तो चंदू को you know more or less चित कर दिया है। रिकॉर्ड भी आप देखें नॉट जस्ट sports biopics का तो Chak De was a good film जो हिट हुई थी। फिर 2016 में दो अच्छी स्पोर्ट्स बायोपिक फ़िल्म आई थी, एक थी M S Dhoni the untold story Sushant that was obviously about the great Indian cricketer Mahendra Singh Dhoni, जहाँ पे द लेट सुशांत सिंह राजपूत ने काफ़ी अच्छा काम किया था। और उसी साल आमिर खान साहब की Dangal आई थी जो एक अनसंग रसलर महावीर सिंह फोगट और उनकी जो चैंपियन बेटियाँ हैं उनकी उनकी लाइफ स्टोरी थी वो। और वो फ़िल्म तो ब्लॉकबस्टर थी लेकिन दुर्भाग्य से बस आप इन तीन फ़िल्मों को हटा दें तो फिर बाकी जो फ़िल्में आई हैं स्पोर्ट्स बेस्ड फ़िल्म वो कुछ कमाल नहीं कर पाई है। आई थिंक क्रिकेट को लेके शायद कहीं ना कहीं एक ओवरकिल जैसा हो भी गया हो सकता है। और आई थिंक एक दो साल पहले जब Indian former Indian cricketer women cricketer Mithali Raj की फ़िल्म आई थी, वो भी काफ़ी बुरी फ़िल्म थी, काफ़ी स्लो थी, वो नहीं चली। और परिणीति चोपड़ा की फ़िल्म साइना आई थी, that was based on the life of Indian former top Indian badminton player Saina Nehwal. अब उस फ़िल्म पर्सनली मुझे वो अच्छी लगी थी। और आई थिंक यही है कि बस बायोपिक फ़िल्में आती है चली जाती है और ज़्यादातर फ़िल्में चलती नहीं है। कुछ फ़िल्मों को जो ऑब्वियसली जहाँ पे एक पॉलिटिकल सब्जेक्ट होता है उसे प्रोपेगेंडा क्या करार किया जाता है, और फिर जो स्पोर्ट्स बायोपिक फ़िल्में आती है वो इतना कुछ कमाल नहीं करती है। लेकिन अगर हम बायोपिक की बात करें, जो अपार्ट फ्रॉम Dangal जो दूसरी आई थिंक सबसे बिगेस्ट हिट फ़िल्म रही है बायोपिक में, तो वो थी हमारी Sanju, you know the biopic of Sanjay Dutt, जहाँ पे रणबीर कपूर बड़ा अच्छा काम किया था। राजू हिरानी की वो फ़िल्म थी। पर्सनली मुझे वो फ़िल्म बिल्कुल अच्छी नहीं लगी। I thought it was justifying you know the chaotic life of mister Sanjay Dutt, और लेकिन उस फ़िल्म को दर्शकों ने खूब पसंद किया। 300 कुछ चौंतीस करोड़ शायद उस फ़िल्म ने कमाए थे। सब यही सवाल खड़ा करता है। अब जैसे पिछले साल वो तो खैर बायोपिक फ़िल्म नहीं थी एनिमल, लेकिन उसके अंदर काफ़ी violence, you know crime, sex थोड़ा बहुत था। अब क्या दर्शक को बस यही चीज़ पसंद आ रही है? अक्सर हमारी फ़िल्में ज़्यादा कमाल नहीं करती। और veteran actor Naseeruddin Shah, he is one brave guy who never shies from slamming the Hindi film industry. वो अक्सर कहते हैं कि हमारी ऑडियंस पहले भी मीडियोकर थी और आज भी हमारी जो ऑडियंस है वो मीडियोकर है, उसका उसे अच्छा कंटेंट परखना आता ही नहीं है और शायद वो देखना ही नहीं चाहती अच्छा content. Well if you ask me, I think that's a very tall claim, क्योंकि ये इंडस्ट्री जनता पे ही चलती है, ऑडियंस पे ही चलती है। अब ऑडियंस का जो फैसला रहता है उसे तो आप चाहें या ना चाहें, लेकिन उसे रिस्पेक्ट ज़रूर करना पड़ता है। हाँ ये है ज़रूर है, लेकिन जब कुछ अच्छी फिल्में आती है नहीं चलती है, you know 83 and Chandu champion, तो दुख होता है एंड आप वही पूछते हैं कि भाई आखिर क्या ऑडियंस या फिर इवन हमारे सेलेक्ट क्रिटिक्स वो चाहते क्या हैं। और मेरा ऐसा पर्सनल ऑब्जर्वेशन रहा है कि I don't think any of us really know कि हम बायो एक अच्छी बायोपिक में क्या होना चाहिए। I would assume that back of the mind subconsciously most of us critics public शायद वो हम uh, विदेशी फिल्मों uh, वो हमारे माइंड में रहती है और शायद उससे हम तुलना करते हैं। अब in terms of visual story telling Chandu Champion की तो जो you know visual story telling है इट इज़ वर्ल्ड क्लास. लेकिन इन सब चीज़ के बावजूद भी फिल्म का अगर ना चलना uh, तो फिर जाहिर है ये uh, मेरे ख्याल से बनाने वाले एक्टर्स और क्रिटिक्स मेरे जैसे उन सबको ये कंफ्यूज करता है। CHANDU CHAMPION का ना चलना uh, कुछ खास वजह तो हमें अब तक नहीं मिली है, बट आई होप कि because this is a film which is directed by Kabir Khan, ये एक वजह ना हो। अगर आपको याद हो कुछ एक दो साल दो साल पहले Kabir Khan courted controversy for his views on web series, जहां उन्होंने एक बयान दिया था कि इस देश को बनाने वाले में मुगलों का बड़ा योगदान था। In fact he said that Mughal were the nation builders. और उसके बाद से जो ऑब्वियसली जो उनकी ट्रोलिंग हुई है सोशल मीडिया पे, तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि जिस फिल्म में अगर Kabir Khan का नाम जुड़ा हो तो दर्शक उसे देखना नहीं चाहता है। बट आई थिंक अगर ये केस है तो that would be very unfortunate, because personally even I may not agree with the social political views of mister Kabir Khan, लेकिन uh, उसका उनके काम से कोई लेना देना नहीं है। और आई रियली होप कि that was not the reason. फिर Kartik Aaryan, जो वैसे तो बड़े पॉपुलर एक्टर है, पिछले दो तीन साल पहले उन्होंने भूल भुलैया टू दी थी, बड़ी हिट हुई थी। uh, उससे पहले सोनू की टीटू की स्वीटी थी, लेकिन ओवरऑल उनका भी करियर आप देखें तो despite his popularity it is not always transformed into box office success. अब कार्तिक के लिए यह भी कहा जाता है कि वो हल्के फुल्के रोम कॉम रोल्स ही कर सकते हैं, और मेरा ऐसा मानना है कि उन्होंने इस CHANDU CHAMPION फिल्म में काफ़ी मेहनत की है। Yes, he is far still far from perfect, लेकिन जहाँ मेरी बिल्कुल जीरो एक्सपेक्टेशंस थी Kartik Aaryan के इस कैरेक्टर में, और तो वो था। अब यही है कि अगर एक 83 जैसी फिल्म जो इंडियन क्रिकेट लेजेंड कपिल देव और उस टीम के ऊपर आधारित है वो फिल्म नहीं चलती, मिताली राज के ऊपर फिल्म नहीं चलती, यू नो साइना नेहवाल वाले के, के ऊपर जो फिल्म आई थी वो भी इतनी कुछ खास नहीं चली, लेकिन ऑब्वियसली उस टाइम पे तो कोविड था। एंड लेकिन अब बॉक्स ऑफिस प्योरली अगर आप देखें तो स्पोर्ट्स फिल्म, स्पोर्ट्स biopics वो इतना कुछ खास कमाल नहीं करती है। अब डर तो यही है कि बस इतनी सारी, चाहे स्पोर्ट्स हो, पॉलिटिकल हो, कोई भी biopics हो, अब ज़्यादातर अगर ये नहीं चल रही है तो फिर क्या हमें Bollywood, क्या Bollywood को biopics पे इन्वेस्ट करना चाहिए? क्या जनता जो मैं कहूँगा रियल इंस्पायरिंग स्टोरीज है उन्हें उसकी ज़रूरत नहीं है? क्या हम सिर्फ केवल फ्लॉड हीरो जैसे Sanju या फिर वैसी ही फिल्म हम देखना चाहते हैं। इतिहास में अगर आप देखें, उस वक्त तो खैर biopic शायद होता नहीं था, लेकिन जो विनोद खन्ना साहब की जो फिल्म आई थी दयावान, which was obviously a remake of Tamil film Nayakan, जिसमें आपके कमल हसन साहब ने की थी, जो कि एक अंडरवर्ल्ड डॉन मुदलियार वरदराजन के ऊपर ये दोनों फिल्में उनसे उनकी कहानी पे इंस्पायर्ड थी। तो वो फिल्में तो उस दौरान चलती थी। और अब अगर फिर इस दौर में भी अगर सिर्फ Sanju you know ऐसी फिल्म चल रही है तो फिर कहीं ना कहीं शायद एक मानना पड़ेगा कि ऑडियंस को जो ग्रे कैरेक्टर्स है, फ्लॉड कैरेक्टर्स है, उनकी जीवनी ज़्यादा पसंद आती है और ना कि जो एकदम ट्रू हीरोज़ हैं जैसे मुरलीकांत पेटकर, फिर Mithali Raj, and you know there are so many good inspiring heroes, but unfortunately उनकी बायोपिक दर्शक क्यों नहीं देखना चाहता है, uh, इसका जवाब तो मेरे पास आज भी नहीं है। biopics इन Bollywood का ना चलना कोई डंके की चोट पे तो नहीं कह सकता क्या कारण है, लेकिन हाँ जो एक क्रिटिसिज्म अक्सर रहती है कि हाँ Bollywood की biopics फिल्में ज़्यादातर एक हिजियोग्राफी रहती है। Basically you know more than biopics आप उस उस पर्सन की बस गुणगान करते हो, उसकी खामियों पे आप you know touch नहीं करते हो। अब लेकिन I don't know कि इवन इन हॉलीवुड की ऐसे कौन से कितने सारे सेलिब्रिटीज़ होंगे या पर्सन होंगे कि जो अपनी पूरी खामियां दिखाना पसंद है। और कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि एक at least in terms of criticism कुछ एक ऐसा माइंडसेट है कि अगर आप एक इंसान के जीवन उसके नेगेटिव पॉइंट्स नहीं दिखाओगे तो फिर उसे वो सम्मान नहीं मिलता है। अब जब लगातार biopics नहीं चलती है Bollywood में तो मैं तो अक्सर मजाक में कहता हूँ कि भाई अगर आपसे नहीं बन रही है तो क्यों ना we start outsourcing our biographies films. अब अगर आपको याद हो कि एक जो सबसे बड़ी बायोपिक किसी भारतीय पे बनी है उसे तो ऑस्कर मिला था, Gandhi. Obviously it was made by the British, तो that's why I often say sarcastically that maybe we should now start outsourcing biographical stories. अगर आप वेस्ट को भी देखें, जो, जो शायद ट्रेडिशनल स्टाइल है ऑफ टेलिंग बायोपिक स्टोरी, वहाँ पे भी आजकल वो इतना you know कमाल नहीं कर रहे हैं। और जो मुझे पर्सनली शायद सबसे बेहतरीन बायोपिक फिल्म लगती है स्पोर्ट्स की, तो कई साल पहले तो आपकी रॉबर्ट डिनरो की रेजिंग बुल आई थी, वो बहुत बढ़िया फिल्म थी। और I think in the last few years जो सबसे बेहतरीन फिल्म मुझे लगी वो थी King Richard, starring Will Smith, and this was the story of the great Williams sisters, tennis जो टेनिस में बहुत कमाल किया था विलियम सिस्टर्स ने, और उस परिवार की जहाँ पे पिता किंग रिचर्ड है, विलियम्स है। और उस फिल्म की सबसे खासियत यही बात थी कि हम सब तो जानते हैं कि वीनस और सेरेना विलियम्स ने क्या किया है, लेकिन ये फिल्म बस उनके एक ग्रैंड स्लैम मैच भी नहीं दिखाया था इस फिल्म में। बस it was the story of father and daughter, और कैसे कि बाप, पिता डिटरमाइंड है कि अपनी दोनों बेटियों को वो स्टार बनाएगा टेनिस की। पहले वो फोकस बड़ी बहन, बड़ी बेटी पे करता है, और वो फिल्म जहाँ पे एंड होती है, मतलब आप सोचते रहते हैं कि अब शायद आपको देखने को मिलेगा कि इनका पहला ग्रैंड स्लैम जीता, ऐसा कुछ नहीं होता है। तो मे बी शायद हॉलीवुड को एहसास हो गया है कि जो convention, conventional story telling style है biopics का, स्पोर्ट्स biopics का, उन्हें, उन्होंने उसमें शायद बदलाव लाए हैं। और लेकिन भारत के इसमें कहीं ना कहीं शायद मानना पड़ेगा कि ये कन्वेंशनल स्टाइल है, इसे थोड़ा बदलना पड़ेगा। ये नहीं कि आप बायोपिक के नाम पे कुछ फिक्शन दिखा दे। अब आई थिंक Dangal के साथ यही हुआ था, even though it was a very big film, और Dangal की सफलता ने कहीं ना कहीं शायद बाकी कुछ स्पोर्ट्स biopics को भी थोड़ा बहुत इंस्पायर किया कि आप ज़बरदस्ती की कॉन्फ्लिक्ट्स क्रिएट कर दें। हाँ, यहाँ मैं क्लियर कर देता हूँ कि the most true biopic in the recent years वो साइना की थी, बिकॉज उसकी जो मेजर स्टोरी पॉइंट थी वो थी conflict with the coach, which was the reality with Saina Nehwal. लेकिन बाकी फिल्मों में देखें कहीं ना कहीं शायद एक टेम्पलेट सा हो गया है कि बस uh, ये एक अंडरडॉग है, स्ट्रगल करता है, स्ट्रगल करता रहता है, फिर एक कॉन्फ्लिक्ट होती है कोच द्वारा या किसी और द्वारा, और बस आई थिंक हम इतना बोल लिए हैं एंड सच बताएं तो अब तक हमें भी इसका कोई रीज़न नहीं पता। खैर, I can only hope that going forward ऐसा बायोपिक फिल्में ना बने, मैं तो ये कभी नहीं कहूँगा, but every film maker, every writer will definitely have to introspect and will have to come up with new stories telling styles यदि बायोपिक का कुछ Bollywood में फ्यूचर है तो।